नमस्कार मैं स्रेजन आपका स्वागत करता हूं डिजिटल भारत न्यूस के डिजिटल डॉक शो में एक राजनेतिक परिपाटी और आज ऐसी ही चीजों से जोड़े हुए है हमाई बीच में सौरम नाटी शर्मा जी कॉंग्रेस के अग्रणी नेता है और लगातार बेविन प्रकार के अंदोलन करके अपनी उपस्तिती दर्च करवाते रहते हैं हम स्वागत करते हैं सौरम पर्णी बारा नेति बीचंग में मातपूर में होता है कि आप कोई भी छेटर हो उसमें को बहुत करें कि आपका उस चार्श में आने का मोटो क्या है आपको अदेश क्या है और कि आप उस रास्ते पर जिमांदारी से चल पा रहे हैं घिड़िता जी की जो राजनीति थी त जिनके मूलबुद अधिकारों का हननन होता लिग सामाज एक सुरक्षा के जितनी भी अधिकार उते थे उन्हीं पहुंचते थे उनकी लड़ाई लडने का शी पढ देख लिटे पदेग मेरें जिस तरीके का संपत्ती के तौर पे जो जनाधार मेरे को उसको समालते समालते उसी रास्ते पे चलने का काम करते हैं, घर का जो परिवेश था, घर का जो माहूल था, उसमें देखा कि किस तरीके से पिताजी लोगों की मदद करते थे, जैसा भी बनता है उसे हसाब से सडकों पे काम करने के लिए उन गरीब जनता के लिए लगने का मे अंदोरा नमारा जाली है जब जब वहाँ पर नगर सत्ता की तरफ से पहल करी गई है जब भी उनने वहाँ पर कुछ करने की कोशिश करी गई है वहाँ पर उनको सक्ती से जवाब दिया गया है पर आपके माध्यम से नगर सत्ता को और नगर नगर प्रसाशन को हमा अगावी क करना चाहते हैं कि अगर आपके महाँ पर कोई दूशित मनसूबे हैं जो आप लोकी छुपी करके अगर महाँ पर कुछ कारवाई करना चाहते हैं तो आपको एक तगड़ा विरोद जेलना पड़ेगा चाहे उसमें खुन बहें चाहे वहाँ पर लाथी चले चाहे लोगों को जेल जाना पड़े लेकिन एक तगण विरोध आपको महाँ पर जीलना पड़े है। चुकि कॉंग्रेज की विचारदारा से हैं, कॉंग्रेज का विरोध इस समय आज के समय में कम देखता है, विविन्न मुद्दों कर, क्यों? नहीं, ऐसा नहीं है, कांग्रेज का विरोध कहीं भी कम नहीं देखता है, चाहे अभी वर्तमान में जो मुद्दा चल ला है, नोडबंदी का, खुलकर कोई नोडबंदी में क्यों नहीं देखा से हैं? नहीं, खुलकर देखिए, मानी प्रधान मंतिवी जी ने देश से आवान कर रहा है कि पचास दिन मेरे को दो, उसके बाद मैं सुनने हिंदोस्तान आपको दूँगा, ऐसा तो नहीं कांग्रेज के मन में असुरक्षा की भावना है, पालेद हमको लेके, इसलिए वोई खु और उए जहां तक आप काले धनकी बात कर रहा हैं, तो मैं समझता हूँ कि मद प्र देश में सबसे जादा काले धनकी चंता पड़किके नेताओं के पास हो, अनकी धरम पतनी साधना सिंग के पास है, उनके जो गुरगे व्याพब में बंद हुए थे, उनके पास है, तो काल इसके लिए हमाई पूर्व की सरकारों नहीं भी बहुत से काम करे थे लेकिन काले धन की आड़ लेके बिना सोची समझी तैयारी करें बिना प्लानिंग करें पूरे जन्मानस को तकलीफ में डालना यह सिर्भारती जन्ता पार्टी कर सकती है मैं आपको बारो बार कह रहा हूं कि यह आंदूलन हमारा चरंगबत तरीके से जारी है और अभी भी वरतमान में यह आंदूलन जारी है हम देखना चाहते हैं कि 50 दिन के बाद ऐसी कौन सी सोने की डंडी मानी प्रधामंत्री जी को माने वाले हरा आदमी खुश रहेगा 50 दिन के बाद और वो देख ले उसके दिन से मानी प्रधामंत्री जी ने यह घुजड़ा करी है उस दिन से आम आदमी की तकलीफे बढ़ना शुरू हो गई है 50 दिन के बाद हमारा अंदूलन दूसी देशा में पचास दिन क्यों ऐसा तो अब बोलते बोलते 12 साल हो गये सिवराज सिंगु चोहान विपख्श जो एक टड़ा विपख्श होना चाहिए जहां सब्ता दर्भणी new ये वाकिध में अगर करते तो विपक्ष गायब दिफ्रमो थ 같은데 निए एक है कॉंग्रिस बूंकर बिलकुल करते नहीं देकती है यह सब्ती की विपक्ष कही भी गायब नहीं यह बनी है विपक्ष ने बिलकुकि असाइड के चाहिया से आप जबलपुर नगर निगम में आद देख रहे हैं, ये बड़ा ही नाग कटाने वाला काम है जबलपुर के सब्तादारी जनप्रती निदियों के लिए, कि ये कमिशनर बैठ के पूरी नगर निगम चलाता है, मानी महापौर महोदिया बोलती है कि वो कमिशनर सहाप के मन मे बहुत बड़ी प्लान है और विकास के लिए आप लोग सब त्यागे, अगर जनप्रती निदी अधिकारियों की बोली बोलने लगेगा, तो मेरे को लगता है कि इस नगर निगम में जो भारती जनता पार्की की महापौर महिदया है, उनको अपने पत पे बैठने तक का महापौर महुदया जो है, उनको पबलिक ने वोड दे के चुना है, ना कि कोई कमिशनर जैसे की आई-एस की पढ़ाई करके वहाँ पर इसनापित हो, वह वहाँ पर इसलिए बराजमान है कि लोगों की समस्याओं को सुने और उस दिशा में काम करने का काम है, ये तो अच् पर बठा देते हैं, लोगतंतर में अगर आप जो जन प्रतिनिदी चुनके आएं, या तो वो पंगू है तो उनकी आवशक्ता नहीं है, या तो वो बहिमान है तो उनकी आवशक्ता नहीं है, डरे हुए जन प्रतिनिदी, सांट गाट करे हुए जन प्रतिनिदी, कभी भी कि आदिकरमार की कारुइए बड़े आर्मियों को रही सो तो चोड़ दिया जाता है चोटे आदमियों पे कारवाई करके अपनी पीट थपता पाई जाती या नियुकोबार आपने भी देखा है और मैं आपके माध्यम से चैलेंज भी करना चाहता हूँ जिस समय भी अगर कमिशनर साथ बैठना चाहें छाहे कमिशनर हो चाहे अधिकारी हो Его हो मिल जलके सांगाड करके पूरे जबर ने कादाम कर देंगा कि इसमार्ट सीड़ी की अंशे बीकार लेते हैं क्या दृष्ट्री को लेकर तेसमार्ट सीड़ी का जो एक सब्सक्राइब दिखाया जारा है Smart City के नाम पर जो करों की बात करी जा रही है कि जिन-जिन वर्डों को आप स्मार्ट बनाने का काम कर रहे हैं वहाँ पर पूरे जपलपुर में उस स्मार्ट सिटी के नावम के लिए इतना टैक्स लिया जाएगा स्मार्ट सिटी के नाम पे नेपया टाउन, राइट टाउन, सिवल नाइस, पच्पेडी ऐसे जगों को चिन्नित किया जा रहा है जो आरेटी जबलपूर के हिसाब से स्मार्ट है स्मार्ट सिटी के अंदर काफी प्रोजेक्ट आने वाले हैं कॉंग्रेस के नेताओं दारा हमेशा यह बयान दिया जाता है कि यह एक नए गोटाइली की तैयारी की आ रही है आपका क्या कहना है देखी कॉंग्रेस ने हमेशा से जब भी जबलपूर में बीजेपी दारा लूट करी गई है उसको हम लोग उने मजबूती से उठाया है भले ही वो उतने मुखर हो के आपको नहीं देखती हो या दिखती हो बात नहीं जहां तक सीवल लाइन का मामला है कांग्रेस ने हर इस तर पे इसको ठाने का काम करा है दो हजार कडोर रुपे जवलपूर के लिए आया था जैन यू आरन के लिए सीवल लाइन का एक नोटन की बहुत सालों से जवलपूर में चल दी थी आज उसकी क्यास्तिति ये भी आप से चुपी नहीं जब 2,000 करोर रुपे जबलपुर में गल चुके हैं तो स्मार्ट सिटी का पईसा कहा जाएगा ये बात आप खुछ सकते हैं जिस योजना की आप बात कर रहे हैं ये बहुत ही अच्छी योजना थी और ये कॉंग्रेस की मनमुहन सिंग के कारकाल में चलाए गई ती ये वर्ल्ड बैंसे जैन यू आरेन के माध्यम से बहुत पैसा भी आया था लेकिन आप खुद देखें वो दो हजार करोर रुपया जबलपुर में कहीं पर देख रहा हैं अगर इमानदारी से आथा पैसा भी लग गया होता तो जबलपुर का कायकल फो गया होता लेकिन ऐसे लोगों के हाथ में नगर सब्ता थी कि जिनने अपने घर बनाए हैं उस पैसे से लेकिन जबलपुर में विकास काम करने का काम नहीं करा हैं सिख्छा की छेतर में आपने काफी मुद्दे उठा हैं गरीबों के 21% एड्मिशन कोटे को लेकर मैंने सिविक सेंटर में आपको अंदोलन करते देखा हैं काफी मैं तो कह रहा हूँ 99.9% सिक्षर संस्ता हैं इसी हैं जो इस मापड़न पे खरी में उतरती हैं और ऐसे एड्मिशन नी कराती हैं अने को बार जहां कहीं भी हम लोगों को ऐसी खबर लगती है उस स्कूल में जाके हम लोगों के मैनेजमेंट से बात करके और लोगों के एड्मिशन कराने का काम करते हैं मगर मैं फिर कह रहा हूँ कि ये जवाबदारी जो सत्ता में पॉलिटिकल पार्टी है हमारे जिले के जो अध्यक्ष हैं उनकी पहले बनती हैं हमने विपक्षी दल है इस वरगी की मैं लड़ाई रखता हूँ इसलिए हम मेरे पास ये मामले जा रहा आते हूं मैं स्वेम जाके करता हूँ लेकिन अगर इस बात को मुहीम के तौर पे अगर कलेक्टर महदे करना चाहें महापवर महदेया करना चाहें इस शहर के जो जनप्रती निदी हैं अगर वो इसको करना चाहें तो ये कोई बड़ा काम नहीं है कि इस शहर के जो इसकूल वाले हैं उनकी तानाशाई उनकी मनमानी चल सके इस कोटे का कैसे violation करना है इस कोटे से कैसा बचना है ये पूरा स्कूल वालों को ग्याद है और उस तरीके से वो काम करते हैं जो गरीबों को जो अधिकार मिलना है वो सिर्फ एक काग जो में सीमित रहता है हम लोग से जितना बन पाता है उतना लड़ जगड़ के हम लोग अधिकार गरीबों के लिए राशन काट की अगर वेवस्ता की गई है तो कांग्रेसी की राशन की दुगान है तो उसको छूट दे दो, बीजेपी की तो उसको छूट नहीं दो, वो तो ही नहीं हो चाहिए, पॉलिसी का इंप्लिमेंटेशन राजनितिक दलों के हिसाब से तो और बहुत बड़ा एंपायर ना बना लिया हूँ, लेकिन उसके बाद भी अगर आप गरीबों का हक मारोगे, तो विपक्ष के तोर पे हम तो लड़ाई लड़ेंगे, लड़ेंगे, मगर आपके मात्यम से, उन जवाबदार लोगों से, उन जवाबदार अधिकारियों से अपेल करना चाहता हूँ, कि जो गरीबों के हक बाँ है, जो गरीबों का अधिकार है, उनको दिलाने के लिए आप अपनी शक्तियों का प्रियोग करने का काम करें, चाहे वो कांग्रेसी का स्कूल और भाजपाई करें, जाहे बादार देंगे, बिल्कुल आप मेने को बता कॉंग्रेस संगठन के जिस पत्पर हैं आप अभी उसके बाद क्या भविष्ट की योजना है और राजनेतिक भविष्ट के बारे में क्या सोचते हैं देखी कामरेस पार्टी का एक मैं समगता हूँ बड़ा अनुशासित कार करता हूँ मैं अपने आपको यह दिखता हूँ कि जब तक जीवन है सारवजिनिक जीवन में इमांदारी से काम करूं कामरेस पार्टी जो भी दायत दे जो भी चीज से नवाजए उसको में इमांदारी से करूं अगर आप कोई स्वार्ट लेके अगर संकल्प करोगे तो आपका वो संकल्प कभी पूरा नहीं हो सकता है सिर्फ एक उद्देश रहे कि जिस छेतर में आपको किस उद्देश से आप रायनीती में आया उस उद्देश के लिए आपको 100% देना है जिस विचारदारा के हुआप उस विचारदारा के दलका आपको जंड़ा दंड़ा उठाना है इमांदा इसे काम करना है पद जो है वो आपके समयकाल में आप जैसे जैसे काम करोगे आते जाते हैं मन में भावना हैं तो आती होंगी वहतेशलिकों को समकालिय चात्र नहें थे जो आगे बढ़ चोगinas के मेरे को कभी कभी जीवन में कभी हीन tutorials आए नहीं आती क्योंकि मैं समझता हूं कि जिसों में अभी हून मैं परयात पाख हूं मैं तीकर्श कामऐ रहां हम्र। क वण्टप्र स कॉमीटी का सेकर facties काम है उस तरफ मेरा ध्यान नी रहेगा इमानदारी से आप चलने का काम करें आज आप जिस जगे मेरे को बिठाए हो डीजिटल बाहद आते हैं इसकर क्या था आप ने छोटे ही से शुरुआत करी थी आप अगर स्वार्थ करते कि मैं ऐसा करूंगा तो यह हो जाए तो दस मै लेकिन आरक्षण है एसा हो गया कि महा पऊर का चुनाओ लबना असंबभी था अज़के राजनितिक जो आदमी सारजनिक जीवन में है कोई भी चुनाओ आता है जो आपके लगने की इक्षा होती है तो इसमें प्रतियस परदा करने की कोई बूरी बात नहीं है लेकिन मैं अगर कभी भी हतार नहीं होता हूँ, अगर मोका नहीं मिलता है, तो मैं कभी भी इस त contribute सानल नहीं हुता हूँ, कि अपनी विचाषद föत्षभा को अपनी पार्टी को लगए. अगर मैं कहीं से विधान सबा की टिउकल मांगता हूँ, तो महाँ पर मेरे जैसे कम से कम 30-40 साथी भाई होई हैं लेकर ये ज़रूरी नहीं है कि मेरा उनका भाग खराब हो या मेरा अच्छा हो जिसको भी मिले वो कांग्रेस पार्टी का कार करता है उसके लिए लगना चाहिए लग लग अगली बार महाँ पर के लिए देखा जा सकता है आपको दावेदारी के शिच्छा की क्या इस्तिती होती है सड़कों पर लड़ते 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 और जनता के बीच आना ही पड़ता है इसलिए हम आपसे ऐसे सवाल कर रहे हैं नहीं बिल्कुल सही हो, मैं तो कहता हूँ, आंदोलन का रास्ता, जनता के बीच जाने का रास्ता, ना केवल विपक्षी दलों के लिए रहना चाहिए, सब्ता दल वालों को भी इस रास्ते पे चलना चाहिए। जनता पार्टी के नेता जीत जाते हैं, तो जनता के ग्रणा करने लगते हैं, और फिर उसके बाद उनके खिलाब जो काम करते हैं, वा भारती जनता पार्टी के नेचर बाना चाहिए। आम जनता के बीच काफी बेमनश्चिता फैली है। लोग उनके नाम से सायथ हो सकता है कॉंग्रिस को आने नहीं देना चाहिए। जो राजनीती में आदमी रहता है, उसको हार भी पहनाया जाता है। मानित दिग्वजे सिंग जी ने अपना दो कारकाल इतने अच्छे से चलाया जिससे भारती जनता पार्टी भैडिती और भारती जनता पार्टी रूमर फैलाने में बड़ी मायर है। ओमा भारती जी आ गए, मिश्टर बंटा रहा है। जब भी कोई पार्टी रहती है ज्यादा समय सब्ता में उसका एंटी इंकम्बेंसी बनता है। अजका लग क्यों नहीं बढ़ता है। आप इस बार देखी, 2018 में इतना भेंकर एंटी इंकम्बेंसी बनेगी। इसा हमेशा कहा जाता है, शैडूल उप्चनाओ को भी लेकर कहा गया था कि कॉंग्रेस आएगी आएगी। लेकि उसमें भी भारती है। उसके बाद नोडवन्दी जो की इतना बड़ा इतिहासी फैसला हुआ, उस फैसले के बीच में ये चुनाओ होता है। उसके बाद भारती जनता पार्टी ने जहां पर वो हमारी कैंडिडेट रहती थी, वहाँ पर 19 निर्दली कैंडिडेट खड़े करें। उनको फाइनिंशियल फीडिंग करी और तक्रीवां पौने 2 लाग वोट उन निर्दलीयों ने ले लिए। हम मान रहें कि इसमें हमारी मैनेजमेंट की चुक हुई है, अगर वह उनने से इंडिपेंडेंट नहीं लड़े होते, तो तक्रीवां एक लाग से उपर कामरेस की वहाँ पर बजाए। तो फिर इस प्रकार की रूमें से इस प्रकार की बात ने क्यों, जन्ता आपके कार को याद रखेगी और वह जरूर आपको वोट करेगी। यह करती है, तो मैं बतातो रहूं, वोट कदा तब ही तो हमाँ पहुने तीन लाग की जो हार थी, वो पचास हजार पे आ गई, दो लाग की अरतार पहले से क्या आपने मान लिया था भारे हैंगे, बिलकुल नहीं माना था, हम मान रहे हमारे मेनेजमेंट पूर था, अगर उननेस जन को पॉने दो लाग, अगर मैं अगर निर्दली अगर कहीं पर खड़ा होना हूं, तो मैं कमसे में इतनी तो वकार रखता हूं कि आट-दास अजाग वोट कहीं से पालू, लेकिर वो आट-दास अजाग अगर मैं खराब करूंगा तो उसे चुनाओ के बहुत से स इंदिया जी, दिखवेजे सिंग, दिखवेजे सिंग का तो चलिए हम मान सकते हैं, लेकिन दूसरे भी और भी नेता हैं, तो ये चेहरा क्यों नहीं देखता है, देखिए दिल्ली आला कमान में इस बात के लिए मंतर भी चल रहा है, आप देखेंगे बहुती जल्दी बना और 2018 पे इस प्रदेश की सत्था पे आसीन होगी, चलिए भी बात हम मान लेते हैं कि 2018 पे सत्था पे आसीन होगी, सत्था पे आसीन होगी, आपके विक्तिगत लूप से कौन हो सकता है चेहरा, मुख्यमंत्री का, देख कांग्रिस पार्टी में कभी ऐसी परिपार्टी नही इस प्रचाबिस प्राबिल हैं, उसमें जो भी बने, वह फमारयों का, नहीं, एक नाम नहीं, सब सम्कुक्ष हैं कांग्रिस पार्टी के हमारे जिनने नहीं नहीं हो, चाहिए मानिये और कमनार्थ जी हो, सिंद्या जी हो, पचौड़ी जी हो, धिकविजय सिंघ जी हो, तो इनी में से कोई बनेगा और ये सब सक्षन है और ये सब हमेशा सामजिनिक दीवन में रहते हैं लोगों की लड़ाई लड़ते हैं दर्वाल लगाते हैं लोगों की समस्याओं को हल करने का काम करते हैं राज सबसे आपके नव निर्वाचे सांसत विवेक तंखा जी अभी चुंकराएं इतने बड़े आंदोलन हो गए बड़े आंदोलन आपके संगठन द्वारा किये गए तंखा जी के अनुपस्तिती क्यों जिस तरीके से नोडबंदी का मामला हो चाहे कोई भी आंदोलन हो का इस नोडबंदी के मामले पे जितना तंखा जी दिल्ली पे लड़ रहा है प्रदेश का कोई निता आपको नहीं देखता होगा तो कहां से आप ऐसे कह रहे हैं कि इस आंदूलन में तंखा जी नदारत हैं तंखा जी को आप संसत के अंदर लगते हूँ देख लीजिए संसत के बाहर जो नोडबंदी पे विपक्षियों को एकटे करके सब्ता पक्षिते लड़ने की बात हो वहाँ पर आप तंखा जी को देख लीजिए काम तंखा जी लड़ाई सड़कों से चालिए होती सड़कों पे तंखा जी क्यों नहीं दिखेंगे अभी संसत सतर चल रहा है तनका जी जितनी मजबूती से लाई दिल्ली में नहीं नहीं हर 미ले में अभी जो भी कोई मामला होगा जितना कोई ऐसा मामला होगा जिसमें माणी confronting ohjee म्यश्य तोर पह सड़कों से देखेंगे और तनका जी के बाहरे मैं तो पूरा देख जानता है कि जिस तरीके से पीडिर मानत्ता की सेवा के भाव उनके और उनके पूरे परिवार के मन में रहते हैं वो मैं नहीं समझता किसी राजनेता के मन में रहते हैं तनखा जी रहते हैं जबलपुर में हैं वो कैम लगाते हैं शैडोल में वो कैम लगाते हैं मल्ला में जहां से उनको कभी चुनाओं नहीं लड़ना है आप उसी बात से आप समझ लिजे कि मानितंखा जी का गरीबों के प्रती क्या लगाव होगा गरीबों की सेवा के लिए उनका क्या लगाव होगा तो वो अगर आंदोलन में आपको यहां नहीं दिख रहे हैं और वो शान बैठे हैं तो यह आपकी बात बिलकुल जूटी है आप देख लेगी सबसे ज़्यादा अगर लड़ाई सबसे ज़्यादा आंदोलन अगर दिल्ली में कोई कर रहा है तो मानितंखा जी आंदोलन सढ़कों से चालू होते हैं आम जंता के साथ चालू होते हैं जिस कारण संगठने उनको राजसाबं संसत्र आप सही कह रहे हैं कि हो संसत्र में जाकर लड़ा है च्यूंकि अभी सत्र चल रहा है उसके पूरू कम देखते हैं नहीं कम नहीं देखते हैं, उनकी अपना एक तरीका है काम करने का, वो जब जब जबलपुर आते हैं, आप जाईए वहाँ पर चुप चाप चाप देखी कि कितने जनों की वहाँ मदद करते हैं, और ये अभी नहीं जब वो सांसद नहीं भी थे, कोई को विदेख जरूरत हो कोई को स्वास की जरूरत हो, कोई को सिक्षा की जरूरत हो, मैंने स्वें देखा है तनका जी को, अपनी जेब से लोगों का इलाज कराती हूँ, मैंने खुद देखा है, अपनी जेब से लोगों की फीज भरते हुए, तो ऐसा आदमी आप अगर हर किसी को आंदोलन कारी से आवशकता है, और कई काम वो ऐसे कर जाते हैं, जो सब की नजनों से बचा के करते हैं, कि इसमें कहीं ऐसा ना हो कि लोग प्रोपोगेंडा करें, और लोग ये करें कि वो छपने के लिए उसके लिए करें, मानित तंखा जी का एक जो स्वभाव है, वो अधबुद है, और जाला खेमे स्थापित हैं संगटन में, क्यों? कब कॉंग्रेस साथ में आएगी जिससे एक मजबूत विपक्ष तयार होगा, ये जबलपूर की बात कर रहे हैं, कि देश की, मैं कॉंग्रेस पार्टी की बात कर रहा हूं, कुने कॉंग्रेस संगटन की, देखिए, कांग्र अब ये जब बी कोई प्रदेश का मुद्दा होता है, हमाई प्रदेश के जितने नेता हैं वो एक मजपे आपको देखते हैं, कि जबलपूर के जितने की नेता हो, अभी जेलवरों, आंदुरन किसानों की समस्या को कर रहा है, चाहे शेयरों चाहे ग्रामीर, पूरे कांग प्रभाजी जन्ता पाटी में जौलपुर की तिति है विश्णोई जी की बब्बू से नी बन रही जब आदमी दादा थे तो बब्बू की उनसे नी मंचों में कई वार ऐसी चीज़ है प्रभाज साहु जी की विश्णोई जी से नी बन रही तो मैं तो नाम लेके पूरा मानी महापौर महोदेया की जो M.I.C. वो आधे एदा रहे आधी इदा रहे तो वो ते जहां ऐसे लोग रहते हैं पब्लिक के काम करने वाले जादा खुले दिमाग के जादा अगर ऐसे तो हमाई छोटी मोटी चीज़े मद्वित चलते रहे तो मद्वित इतना जादा पड जन्ता कर जो सम्मान है इस प्रदेश की जन्ता कर जो स्वाविमान है वो कैसे लोटे इसके लिए कांगरेस पार्टी 2018 में सरकार बनाके उनको पुना दिलाने का काम करी जिस तरीके से पूरे देश में एक कलंग के तौर पे मद्वित प्रदेश को देखा जा रहे हैं व्या अगर कोई गरीब आदमी की एक बात बिजली की समस्य उस समय बहुत जाए ठीके बिजली पर आजाए ये सडक पर आज़ाई जी आज जिस तरीके से वर्ल्ड बैंक फंडिंग कर रहा है जी एनिवारें फंडिंग कर रहा है राज केंदर सरकार ये इतना पैसा देनी क्या उ जैसे जैसे आजादी के साल बढ़ रहा है वैसे वैसे मैच्योर होता जा रहा है नगन देगम 15 साल चुनाव नहीं हुए थे अगर आपको जानकारी में हो जो अर्बन बॉडीज है उनको चलाने के लिए राज सरकार के पास पैसा नहीं था जब आपके पैसा नहीं होगा त जानकारी में को, यसे समय दीगवेजे सिंग्य की सरकार थी दिगवेजी ने कहा तकी साथ साल आठ साल ते बिजली नहीं दे सकता हूं और नहीं देने के यह कारण है आपके पास इतना पैसा नहीं रहता थ कि आप सड़ के आपको कोई सड़क बनानी आँ आज इस पिर्दे प्रिदेश के हर एक आजमी पे 16,000 रुपे का कर्जा है माननिये मुकमंतिर जी जहां कहीं भी जाते हैं जो भी चुना होता है मैं यह बना दूगा वो बना दूगा पूरी गोज़राइं कर देते हैं उस गोशणाओं को फिर पूरा करने के लिए करजा लेते हैं उसके बाद पूरी नहीं होती है इस प्रिदेश का जो राजकोशी घाटा है वो दिम परती दिम बढ़ता जा रहा है भारती जंता पाटी हो चाहिए इस ओर ध्यान देने का ताम करें बात करते हैं सहर के कॉंग्रेस संगटन की नगर अध्यक्ष हभी तक डिसाइड नहीं हो पा रहा है दिने जाद हो जी नगर अध्यक्ष है लंबा कारकाल हो चुक है वक्त बीच में बात आई थी कोई नगर अध्यक्ष बहुत जली नहीं धारत किया जाया पर अभी तक नहीं हो पा रहा है देखिए उसमें हमारे बड़े नेता लोग बहुत गंबीर चिंतन कर रहे हैं किस प देखेंगे जब भी परिवर्तन होगा तो होगा उसमें अभी वर्तमान में जो हमाने नगर के अध्यक्ष हैं काफी अच्छे वो काम कर रहे हैं चाहे आपने देखा हो 28 सालिक का कारिकराम उसके पहले व्यापम के जितनी भी आंदोनन हुआ उसमें बड़े अच्छे से मान और एक बार चुनाओ भी लड़ चुके हैं तो सौरप नाटी शर्माजी कब चुनाओ के मैदान में लिखेंगे अगर भगवान ने चाहा बुजोद्नों का आशिरवार ना तो 2018 में मैं चुनाओ लड़ने का इच्छु हूँ जी अगर मेरी पार्टी मेरे को टिकेट देती तो 2018 में चुनाओ लड़ूगा उत्तरमत से जी लेकिन एक बार फिर मैं कहा रहा हूँ चुनाओ समय समय पर आते हैं हर पांच साल में आते हैं जो भी राजबिती करने वाला आदमी सार्जेंट जीवर में रहने वाला आदमी होता है उसका अधिकार होता है कि वो चुनाओ म पर देश में कहांगिस पार्टी की सरकार में लेका काम है उत्तरमद्य विदान सवा की बात कर रहे हैं बहुत सारी समस्या हैं और इस छेतर के विदायक मैं मानी सास में भी सरजेंट जी आपको क्या समस्यां देखती हैं देखिए सबसे वड़ी समस्यां ये हैं कि उसको राशन मिले, माननीय मंतिरी जी जो है, ये उनका सौभाग बोलने, भगवान की परमात्मा की किर्पा बोल दें कि वो उनको तीसरी बार मौका मिल गया, आज तक मैंने विधायक जी को ना किसी बस्ती में घूंते देखा है, ना कभी किसी जनता की कोकार सुनते सुना है, ना कभी मैने उनके घर पे कोई गरीव आदमी को जाते देखा है, राजनीती की आवशक्ता, फिधायकी की आवशक्ता, उस आदमी को होती है, जो सोशित है, जो वन्चित है। आज जो संपन वर्ग है, उसको किसी चीज की जरूरत नहीं होती है, अगर आप विधायक की पूरे जवनपुर में आप देखने कि किस तरीके से गरीगों के साथ सोचन हो रहा है उनके अधिकारों को मारा जा रहा है हमारे भूत पूर महमान ते समीर रिच्छ जी जिनों जिनकी भी यही भावना थी कि उत्तरमद विधान सवा से वो भी चनाव लड़ सके हाँ हो ना बुद्ट देखिये मैं आपसे क्या कह रहा हूं जी इस शरच जैन जी का भाग है कि वो तीसरे बार से गधायक है समीर भाई का भाव हो मेरा हो और भी हमारे बहुत काफी नाम है राजनीती करने वाले समीर भाई भी पार्टी का काम करते हैं लोगों के काम करते हैं जिसका भाव होगा वो सब प्रतीस परदा में शामिल हो लेकिन सब एक मंसा से उस प्रतीस परदा में शामिल हो कि जिसको वी टिकेट मिले उसके लिए समुची कांग्रेस लगे तब जाके वह व्यक्ति वहां से जीतने का ताम परंतु सुरब जी समीर जी की अग्तर मद्य विधान सवा में ऐसी कोई उपस्तिती नहीं दिखती जिसके कारण ऐसा कहा जा सकता है कि उनकी भावना हैं कि वह उत्तर मद आप चाहें उत्तर हो, पूर हो, पस्चिम हो, कैंट हो, इस जोरपर हमारा है कितना बड़ा कोई आदमी कहीं से भी दावेदारी कर सकता है, लोगतंदर क्या यही तो लोगतंदर की खुब सूर्ती है, आप उसको बांद के कोई आदमी, मैं उत्तर मद में रहता हूं, लेकि पूर्वचेतर में जाके कुछ मामलो में आदमी करता हूं, लेकिन नेता वही होता है, जो फैल के काम करें, जहां पर उसकी आपशक्ता हो, वहां पर तशर सोके और मजबूती के साथ वो कड़े होके, आम लोगों की लड़ाई रखें, नेता वह होता है, लेकिन चुना उस को एक ही जगे से लगने का मौका मिल सकता है तो इसलिए वो महां से दावेदारी करें लेकि खुल के पबलिक का काम करें सबसे यादगार आंदुलन आपका और सफल आंदुलन दूद मूल वरद्धी के खिलाफ दूद मूल वरद्धी अब फिर मैं इस बारे में कुछ बोलूँगा तो आप बोलेंगे कि इसमें मैंने क्रोस कोच लेंगे सोनु बचवाणी जी जो आचुके हैं हमाइशों में युवा मोर्चा के नगरत देक्षे उनका कहना है कि दूद माफियाओं को खतम करने का काम उनके द्वारक किया गया इसके पहले जब मैंने दूद मूल वर्धी के खिलाफ आंदुलन किया था दो हजार ग्यारा हरी रंजल राओ कलेक्टर थे आदनीशवर्दास रुमाणी जी उस समय जीवित थे 55 दिन का आमरण अंशन कलेक्टेट गेट के सामने करा था उसी आंदुलन के बाद से धारा 144 कलेक्टेट में लगी है बारती जन्ता पार्टी का ऐसा कोई नेता नहीं हो जिसके पास मैं गया नहीं कि आप आए ये दूद माफिया बे लगाम हो गए हैं और आपका जो व्यापानी संग का अध्याक्ष है वोही दूद माफियों का अध्याक्ष है तो उनसे बाद, चाहे राके सिंग जी हो, चाहे जो भी वहाँ पर उस समय नेता हो, उन सब की सारगार के चलते हैं, क्योंकि जवलपूर में 6 लाख लीटर दूद उस समय होता था, दो रुपे अगर बढ़ते हैं, तो प्रती दिन 12 लाख रुपे की उसमें उगाई होती थी, उस अंदोलन को मजबूती से किया गया, जवलपूर बंद हुआ, उस जवलपूर बंद की भूँच पूरे मत्प्रदेश में सुनाई थी, उस समय थोड़ा 50 पैसे 1 रुपे उने कम करा, अभी जब पुना, दूद वालों ने अपने पर फैलाने चालू करे, तो मैं एक पह से उनकी जो भी साड़ काड़ हो, मगर एक नेता के नाते, एक यूवा होने के नाते आपका भी फर्ज बनता है, पर सोनु बच्वानी की ही तो पार्टी थी, वो अपनी पार्टी, ने, उनकी पार्टी से मैं आपको बतारा हूँ, आप मेरे को दो मिड़ा पूरी बास हो ल काम करां, मैं उनको धन्यवाद देता हूँ, हमाए साथ वो हमारे आंदोलन का हिस्सा बने, लेकिन उनकी एक जवाबदारी और बनती है, आप सत्ता में हो, आप चाहो तो कान मरोड के, पबलिक के हित में कोई भी निर्ने ले सकते हो, आपको ये प्रोगेंडा करने की, आप के लिए काम करने का दा, आने वाले समय में किन मुद्दों को लेकर अंदोलन करते देखेंगे, सौर्ण जी, जबलपुर के गरीब जंता के सामाजिक सुरक्षा के अधिकारों के लिए बहुत बड़ा अंदोलन की में तैयारी कर रहा हूँ, जबलपुर के जितने भी जनप का अंदोलन भी करा था, जिसके तए 16,000 गरीब जन ने गरफटारियां दी थी, उसके बाद लोगों के राशन कार्ड भी बनना शुरू हुए थे, मगर जिला प्रसाशन फिर से इसमें ढीला ढाली कर रहा है, अगर आप चाहें, तो उसमें सचेत होके फिर से पुना गरीब के काम करना शुरू कर दें, नहीं तो आगे बहुत बड़े आंदोलन के लिए आप तयाद है, स्वरप जी जाते जाते हमाने दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे, देखिए आपके दर्शकों को तुम्हें ये संदेश देना चाहूँगा कि जिस तरीके से डिजिट अधर मनाने का काम करें, इस शेहर की जनता की सेवा करने का काम करें, आपको भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप आये, यहाँ पर मेरी बातों को आम जनता तक पहुचाने का मेरी को अफसर दिया, आपको बहुत बहुत धन्यवाद तो आज हमारे सा करेंगे एक और मेहमान के साथ तब तक के लिए मुझे श्रेजन शुक्ला इजाज़त दीजे नमस्का